हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel G K study centre में। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है भारत का भूगोल। भारत के भूगोल से दोस्तों आज पच्चीस क्वेश्चन करेंगे जो H S S C, S S C, U P S C, railway, N T P C, H TET, C TET, ये सभी एग्जाम में आपको हेल्प करेंगे। दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आज का हमारा, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपने पद पर कितनी आयु तक बने रहते हैं? कितनी आयु तक बने रहते हैं दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं? सही उत्तर है इसका ऑप्शन बी दोस्तों, पैंसठ वर्ष तक ये अपने पद तक बने रहते हैं, जब तक इनकी आयु पैंसठ वर्ष तक नहीं हो जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना आज का, न्याय करते समय सर्वोच्च न्यायालय किस सिद्धांत का पालन करता है? किस सिद्धांत का पालन करता है न्याय करते समय? सही उत्तर है अपना सी दोस्तों, विधि द्वारा निर्धारित प्रक्रिया का पालन करता है सर्वोच्च न्यायालय होता है जो अपना न्याय करते समय किसी भी न्याय को करता है तो विधि द्वारा निर्धारित प्रक्रिया होती है, उसी के माध्यम से सर्वोच्च न्यायालय न्याय करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है दोस्तों वो किसके परामर्श के पश्चात करता है? राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके परामर्श से करता है? सही उत्तर है डी दोस्तों, उपयुक्त सभी। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से भी सलाह लेता है, भारत के मुख्य न्यायाधीश से भी और राज्य के राज्यपाल से भी सलाह लेता है राष्ट्रपति। अगर राष्ट्रपति को उच्च न्यायालय का न्यायाधीश का को नियुक्त करना पड़े तो वो इन सब से परामर्श ले सकता है, न्यायाधीश से, भारत के मुख्य न्यायाधीश से और राज्य के राज्यपाल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, उच्च न्यायालय है जो वो प्रत्यक्ष रूप से किसके अधीन है? उच्च न्यायालय प्रत्यक्ष रूप से किसके अधीन है? सही उत्तर है बी दोस्तों, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के अधीन है उच्च न्यायालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या कौन निर्धारित करता है? उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या कौन निर्धारित करता है? सही उत्तर है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी, ये सभी करते हैं। भारत का मुख्य न्यायाधीश, भारत का राष्ट्रपति, राज्य का राज्यपाल होता है वो, ये सभी मिलकर उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या को निर्धारित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना आज का, निचली फौजदारी अदालत के शिखर पर कौन सी अदालत है? कौन सी अदालत है दोस्तों? निचली फौजदारी अदालतों के शिखर पर कौन सी अदालत है? सही उत्तर है ए दोस्तों, सेशन जज की अदालत होती है वो निचली फौजदारी अदालतों के शिखर पर सेशन जज की अदालत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, सर्वोच्च न्यायालय ने हिंदुत्व की व्याख्या किस मामले में की? हिंदुत्व की व्याख्या किस मामले में की थी? तो सही उत्तर है इसका option B, Manohar Joshi case में सर्वोच्च न्यायालय ने हिंदुत्व की व्याख्या की। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना आज का, सर्वोच्च न्यायालय ने किस केस में निर्णय दिया कि मौलिक अधिकारों में संशोधन के लिए संविधान सभा बुलाई जाए? सर्वोच्च न्यायालय ने किस मामले में निर्णय दिया कि मौलिक अधिकारों में संशोधन के लिए संविधान सभा बुलाई जाए? सही उत्तर है ए दोस्तों, गोलकनाथ केस में यह निर्णय लिया कि मौलिक अधिकारों में संशोधन करना है तो वो संविधान सभा बुलाई जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, निम्नलिखित में से रिट या याचिका नहीं है। नहीं है पूछा है दोस्तों, निम्नलिखित में से रिट या याचिका, इनमें से कौन सी रिट या याचिका नहीं है? सही उत्तर है इसका सी दोस्तों, परम शक्ति है वो रिट या याचिका नहीं है। परमादेश होता है दोस्तों, ना कि परम शक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, मौलिक अधिकारों का संरक्षक है। मौलिक अधिकारों का संरक्षक है कौन है दोस्तों? सही उत्तर है न्यायपालिका। न्यायपालिका है वो मौलिक अधिकारों का संरक्षक है। अनुच्छेद बत्तीस के आधार पर उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय को अधिकार है कि वो पांच प्रकार की रिट जारी कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना आज का, न्यायालय के न्यायाधीशों के पद की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? सही उत्तर है डी दोस्तों, राज्य के राज्यपाल। राज्य के राज्यपाल होता है वो ही न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ दिलाता है। अनुच्छेद दो सौ उन्नीस के आधार पर यह शक्ति प्राप्त है। राज्यपाल के समक्ष खड़े होकर न्यायाधीश को अपने पद की शपथ लेनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, रिट या याचिका जारी किए जाते हैं। रिट या याचिका भी कह सकते हैं, किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? सही उत्तर है डी दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय द्वारा रिट जारी करते हैं। ये दोनों ही रिट को जारी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, किस उच्च न्यायालय को पहली महिला मुख्य न्यायाधीश के होने का गौरव प्राप्त है? किस उच्च न्यायालय को पहली महिला मुख्य न्यायाधीश होने के का गौरव प्राप्त है? सही उत्तर है सी दोस्तों, हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय को पहली महिला मुख्य न्यायाधीश होने का गौरव प्राप्त है। हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के न्यायाधीश लीला सेठ, लीला सेठ थी दोस्तों, वो भारत की पहली महिला न्यायाधीश थी। कहाँ की थी? हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय की। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, चुनाव याचिका पर निर्णय लेने का अधिकार किस में निहित है? किस में निहित है? सही उत्तर है बी दोस्तों, चुनाव आयोग में निहित है। चुनाव याचिका पर निर्णय लेने का अधिकार किस में निहित है? चुनाव आयोग में निहित है। अधिकार कौन सा अनुच्छेद देता है इसको? तीन सौ चौबीस अनुच्छेद। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, भारतीय संविधान का अंतिम व्याख्याता है। भारतीय संविधान का अंतिम व्याख्याता है। सही उत्तर है बी दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय। सर्वोच्च न्यायालय भारतीय संविधान का अंतिम व्याख्या करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की पीठ स्थित है। पीठ पूछा है दोस्तों, कहाँ स्थित है? सही उत्तर है बी, इंदौर में स्थित है। मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? जबलपुर में। जबलपुर में इसका उच्च न्यायालय स्थित है। और दोस्तों पीठ, दो पीठ है मध्य प्रदेश में, एक तो इंदौर में हो गई, दूसरी ग्वालियर, ग्वालियर में इसकी दूसरी पीठ है। उच्च न्यायालय कहाँ है मध्य प्रदेश का? जबलपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित विवादों का निर्णय कौन करता है? सही उत्तर है ए दोस्तों, उच्चतम न्यायालय है वो राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित विवादों का निर्णय करता है। उच्चतम न्यायालय को कौन सा अनुच्छेद ये पावर देता है? अनुच्छेद इकहत्तर ये पावर देता है। भाई राष्ट्रपति के चुनाव होते हैं उसमें कोई विवाद हो गया तो उसका निर्णय कौन करेगा? उच्चतम न्यायालय करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश को वकील के रूप में काम करने की अनुमति नहीं होती। दोबारा पढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन, उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश को वकील के रूप में काम करने की अनुमति नहीं होती। वकील के रूप में कहाँ काम करने की अनुमति नहीं होती? सही उत्तर है डी दोस्तों, उच्च न्यायालय में जिसमें वह सेवानिवृत्त हुआ है, वह न्यायालय जिसमें वह सेवानिवृत्त हुआ है वहां पे वो वकील का कार्य नहीं कर सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, न्यायपालिका है किस सब प्रकार संविधान का संरक्षक है? न्यायपालिका किस प्रकार संविधान का संरक्षक है? सही उत्तर है इसका डी दोस्तों, न्यायिक समीक्षा एक सौ सैंतीस के आधार पर न्यायिक समीक्षा या न्यायिक पुनरावलोकन के माध्यम से न्यायपालिका संविधान का संरक्षक कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, किस एक रिट का अर्थ है शरीर आपके पास लाया जाए? सही उत्तर है बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट। बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट का शक ये अर्थ है कि शरीर है वो न्यायालय के पास समक्ष लाया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? सही उत्तर है डी दोस्तों, उन्नीस सौ सोलह में पटना उच्च न्यायालय की स्थापना हुई। न्यायाधीश कितने अब? तिरतालीस न्यायाधीश हैं वर्तमान में पटना उच्च न्यायालय में। स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ सोलह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, उच्च न्यायालय के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत कौन से मामले आते हैं? सही उत्तर है इसका चुनाव विवाद। चुनाव विवाद हैं वो उच्च न्यायालय के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार मामले के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, एक रिट किसके द्वारा जारी की जाती है? इनमें से रिट जारी करने का अधिकार किसके पास है? ये क्वेश्चन है अपना। सही उत्तर है ए दोस्तों, कोई भी उच्च न्यायालय है वो अनुच्छेद बत्तीस के आधार पे को रिट जारी कर सकता है। रिट कितने प्रकार की होती है? पांच प्रकार की रिटें होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, कोलकाता में उच्च न्यायालय कोलकाता में उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? सही उत्तर है बी दोस्तों, उन्नीस सौ चौहत्तर में कोलकाता में उच्च न्यायालय की स्थापना की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? सही उत्तर है बी दोस्तों, उन्नीस सौ पचास में भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।